हेलो दोस्तों, lucent rajasthan gk के डेली टॉप 50 क्वेश्चन में आपका welcome दोस्तों। तो ये वीडियो का एक सौ छियालीसवां पार्ट दोस्तों, इससे पहले भी 145 पार्ट बनाए जा चुके हैं दोस्तों, वो भी आप चैनल पे जाकर देख सकते हैं। तो आज मिलना दोस्तों आपको टॉप 50 क्वेश्चन मिलना दोस्तों, जो कि राजस्थान के एग्जाम के अंदर बार बार पूछे जा रहे हैं दोस्तों, और नेक्स्ट एग्जाम में डेफिनेटली आपको देखने को मिलने वाले दोस्तों। तो सभी क्वेश्चन आपको रट लेना दोस्तों, बिल्कुल भी मिस नहीं करना इस वीडियो को। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज का वीडियो। क्वेश्चन है, राजस्थान की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से जयसमंद झील है, जो कि सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है और ये उदयपुर जिले में स्थित है। नेक्स्ट है, राजस्थान में सबसे बड़ी अंतःप्रवाह झील है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी सांभर झील है, जो कि सबसे बड़ी अंतःप्रवाह झील है। नेक्स्ट है, जयसमंद झील कहाँ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी उदयपुर में स्थित है। नेक्स्ट है, पुष्कर झील को स्वच्छ करने की योजना में सहयोग दे रहा है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी कनाडा देश सहयोग दे रहा है पुष्कर झील को स्वच्छ रखने में। नेक्स्ट है, राजस्थान की पवित्र झील है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी जो पुष्कर जो झील है वह राजस्थान की पवित्र झील है। नेक्स्ट है, राजस्थान की प्राचीन प्राकृतिक झील है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी पुष्कर झील है, जो कि सबसे प्राचीन और प्राकृतिक झील है। नेक्स्ट है, भारत में कुल नमक उत्पादन का सांभर झील में कितना उत्पादन होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए 8.7% जो नमक का उत्पादन होता है वह सांभर से होता है। क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी खारे पानी की झील नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी कायलाना झील, जो कि जोधपुर में स्थित है, ये खारे पानी की झील नहीं है। इसके अलावा सांभर झील जयपुर, पंचपदरा झील बाड़मेर, लूणकरणसर झील बीकानेर, ये सभी खारे पानी की झीलें हैं। नेक्स्ट है, इनमें से खारे पानी की झील कौन सी है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी पंचपदरा झील, जो कि बाड़मेर जिले में स्थित है, ये खारे पानी की झील है। इसके अलावा जयसमंद, सिलीसेढ़, राजसमंद, ये तीनों ही मीठे पानी की झीलें हैं। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सी मीठे पानी की झील है? तो कायलाना झील है। नेक्स्ट है, राजस्थान में किस प्रसिद्ध झील पर नटनी का चबूतरा निर्मित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी जो पिछोला जो झील है, जो कि उदयपुर जिले में स्थित है, इस पर स्थित है नटनी का चबूतरा। नेक्स्ट है, जग मंदिर व जग निवास महल किस झील पर स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी पिछोला झील पर स्थित है जग मंदिर और जग निवास महल। नेक्स्ट है, कोलायत झील स्थित है? तो ऑप्शन नंबर ए बीकानेर जिले में स्थित है कोलायत झील, और इस झील के किनारे कपिल मुनि का आश्रम भी बना हुआ है जहां प्रत्येक वर्ष मेला लगता है। नेक्स्ट है नेक्स्ट है गेप सागर झील किस जिले में स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी डूंगरपुर जिले में स्थित है गेप सागर झील। नेक्स्ट है गड़सीसर सरोवर कहाँ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी जैसलमेर जिले में स्थित है गड़सीसर सरोवर। नेक्स्ट है सिलीसेढ़ झील किस जिले में स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी अलवर जिले में स्थित है सिलीसेढ़ झील। नेक्स्ट है फॉय सागर झील कहाँ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी अजमेर जिले में स्थित है फॉय सागर झील। नेक्स्ट है पिछोला झील को वर्तमान में किस झील से जोड़ा गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी फतेह सागर से जोड़ा गया है पिछोला झील को वर्तमान में। नेक्स्ट है वह झील जिसके तट पर संगमरमर के 25 शिलालेख स्थित है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए राजसमंद झील है जिस पर संगमरमर के 25 शिलालेख स्थित है। नेक्स्ट है वह झील जिसको स्थित नौ चौकियों की पाल पर मेवाड़ के इतिहास संस्कृत भाषा में लिखा है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी राजसमंद झील है जिसकी नौ चौकियों की जो पाल है उस पर जो पूरा मेवाड़ का इतिहास है वह संस्कृत भाषा में लिखा हुआ है। नेक्स्ट है सर प्रताप ने किस झील का निर्माण जोधपुर में करवाया था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी कायलाना झील का निर्माण करवाया था। नेक्स्ट है राज्य में खारे पानी की सर्वाधिक झीलें किस जिले में स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी नागौर जिले में स्थित है सबसे ज़्यादा खारे पानी की झीलें। नेक्स्ट है नवलखा सागर किस जिले में स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए बूंदी जिले में स्थित है नवलखा सागर। नेक्स्ट है कावोद झील कहाँ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी जैसलमेर जिले में स्थित है कावोद झील। क्वेश्चन है दिसंबर 2000 में हुए विधानसभा चुनाव में भारतीय नेशनल कांग्रेस को कितने प्रतिशत मत प्राप्त हुए? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए उनचालीस पॉइंट तीन परसेंट मत प्राप्त हुए थे भारतीय नेशनल कांग्रेस को। नेक्स्ट है वर्तमान में राजस्थान में कौन सी विधानसभा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब पंद्रहवीं विधानसभा है राजस्थान में वर्तमान में। नेक्स्ट है राज्यपाल राजस्थान विधानसभा को संविधान के किस अनुच्छेद के तहत प्रदत्त शक्तियों के उपयोग कर विघटित कर सकता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर है एक सौ चौहत्तर अनुच्छेद के तहत विघटित कर सकता है। नेक्स्ट है, राजस्थान विधानसभा चुनाव 2018 के तहत संपन्न हुए चुनाव में कितने प्रतिशत मतदान हुए? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द चौहत्तर पॉइंट छः नौ परसेंट चुनाव हुआ था 2018 में। नेक्स्ट है, सचिन पायलट कौन से विभाग के मंत्री थे? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द उपरोक्त सभी, मतलब सार्वजनिक पर्यटन विभाग, पंचायती राज और ग्रामीण विकास, इन तीनों के मंत्री थे। नेक्स्ट है, परिवहन विभाग का मंत्री की नियुक्त किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है option number A Pratap Singh Khachariyawas को नियुक्त किया गया है परिवहन विभाग का मंत्री। नेक्स्ट है, ऊर्जा व स्वास्थ्य जन स्वास्थ्य अभियांत्रिकी मंत्री कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द बुलाकी दास कल्ला है। नेक्स्ट है, उद्योग और राजकीय उपक्रम विभाग किस मंत्री के पास है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए प्रसादी लाल के पास है। नेक्स्ट है, पर्यटन विभाग और देवस्थान विभाग का मंत्री किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए विश्वेंद्र सिंह को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट है, अल्पसंख्यक मामले के मंत्री कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द शाले मोहम्मद को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट है, राजस्थान में कृषि एवं पशुपालन मंत्री कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से लालचंद कटारिया है। नेक्स्ट है, राजस्थान में उप मुख्यमंत्री श्री सचिन पायलट का विधानसभा चुनाव क्षेत्र कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब टोंक है विधानसभा क्षेत्र। नेक्स्ट है, राजस्थान विधानसभा में महिला विधायकों की संख्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब चौबीस है महिला विधायकों की संख्या। नेक्स्ट है, राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के मंत्रिमंडल में मंत्रियों की संख्या कितनी है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर है पंद्रह है मंत्रियों की संख्या। नेक्स्ट है, पंद्रहवें राजस्थान विधानसभा चुनाव 2018 के दौरान किस दल के प्रत्याशी की मृत्यु होने के कारण रामगढ़ अलवर विधानसभा का निर्वाचन क्षेत्र चुनाव स्थगित किया गया? तो इसका करेक्ट आंसर है option number B Bahujan Samaj party के प्रत्याशी की मृत्यु होने के कारण स्थगित करना पड़ेगा था चुनाव। नेक्स्ट है, राजस्थान के नव नियुक्त स्वास्थ्य मंत्री है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द रघु शर्मा है। नेक्स्ट है, राजस्थान के उप मुख्यमंत्री के रूप में सचिन पायलट के पास जिन विभाग का कार्यभार नहीं है वह है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से सूचना प्रौद्योगिकी एवं संचार विभाग नहीं है सचिन पायलट के पास। नेक्स्ट है, राजस्थान में 2018 में हुए विधानसभा चुनाव में राष्ट्रीय कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी द्वारा जीती गई सीटों का अंतर था। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए छब्बीस सीटों का अंतर था। नेक्स्ट है, वर्तमान पंद्रहवीं विधानसभा में राजस्थान के विधानसभा अध्यक्ष कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द सीपी जोशी है पंद्रहवीं विधानसभा के अध्यक्ष। नेक्स्ट।